नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आज के इस वीडियो में हम लोग अध्ययन करने वाले हैं राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 के अति महत्वपूर्ण प्रश्नों का, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग इस चैनल पे पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, कितने खिलाड़ियों को वर्ष 2022 में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए ध्यानचंद पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शंस हैं 4, 10, 30 और 25। तो सही आंसर क्या है? तो सही आंसर है 4 खिलाड़ियों को ध्यानचंद पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये 4 खिलाड़ी हैं धर्मवीर सिंह हॉकी से, बीसी सुरेश कबड्डी से, नीर बहादुर गुरुंग पैरा एथलेटिक्स से, अश्वनी कुमार जी एथलेटिक्स से। अगला प्रश्न है, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2022 किस यूनिवर्सिटी को दिया गया है? ऑप्शन है Guru Nanak Dev university Amritsar, Kurukshetra university Kurukshetra, Punjabi university Patiala, Chandigarh university Chandigarh. तो सही आंसर है गुरु नानक देव यूनिवर्सिटी अमृतसर को मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी को प्रदान किया गया है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर ऑप्शन नंबर 1 है। अब जान लेते हैं मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बारे में। तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद भारत के पहले शिक्षा मंत्री थे और इनका जन्म 11 नवंबर 1888 ईस्वी में सऊदी अरब के मक्का में हुआ था। इनके जन्मदिन को ही हम लोग प्रतिवर्ष राष्ट्रीय शिक्षा दिवस के रूप में मनाते हैं। और राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो 11 नवंबर को प्रतिवर्ष मनाया जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, निम्न में से किनके द्वारा राष्ट्रीय खेल प्रदान किया जाता है? यानी कि किनके द्वारा, यानी कि किनके कर कमलों के द्वारा ये जो राष्ट्रीय खेल पुरस्कार है वो प्रदान किया जाता है। तो ऑप्शंस है राष्ट्रपति, खेल मंत्री, प्रधानमंत्री और उपराष्ट्रपति। तो सही आंसर है राष्ट्रपति। अब हम जान लेते हैं राष्ट्रपति के बारे में। वर्तमान में भारत के राष्ट्रपति कौन है? द्रौपदी मुर्मू हैं। द्रौपदी मुर्मू भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं और भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति हैं। द्रौपदी मुर्मू भारत की 15वें नंबर की राष्ट्रपति हैं। ठीक है, और इन्होंने अपना शपथ कब लिया था? पद, अपने पद का शपथ कब लिया था? तो 25 जून 2022 को लिया था। द्रौपदी मुर्मू संथाल जनजाति से संबंधित हैं। अगर मैं पूछूं कि भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी, तो पहली महिला राष्ट्रपति थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। अगला प्रश्न देखते हैं, खेल के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रशिक्षण को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? खेल के क्षेत्र में ट्रेनिंग के लिए ट्रेनर को कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? यहाँ पे ऑप्शन है अर्जुन पुरस्कार, Major_Dhyan_Chand khel ratn puraskar, भारत रत्न पुरस्कार और द्रोणाचार्य पुरस्कार। सही आंसर है द्रोणाचार्य पुरस्कार।
अगला प्रश्न है, वर्ष 2022 का Major Dhyan Chand खेल रत्न पुरस्कार किस खिलाड़ी को दिया गया है? ऑप्शंस है मैरी कॉम, महेंद्र सिंह धोनी, शरद कमल अचंता, पीवी सिंधु। सही आंसर है शरद कमल अचंता। ठीक है, अगला प्रश्न है, भारत में दिया जाने वाला सबसे बड़ा खेल पुरस्कार Major Dhyan Chand खेल रत्न पुरस्कार का पुराना नाम क्या था? सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। निम्न में से कौन सा मंत्रालय राष्ट्रीय खेल पुरस्कार प्रदान करता है? ऑप्शन है गृह मंत्रालय, रक्षा मंत्रालय, युवा मामले और खेल मंत्रालय और शिक्षा मंत्रालय। तो सही आंसर है युवा मामले और खेल मंत्रालय प्रदान करता है। वर्तमान में युवा मामले और खेल मंत्रालय के मंत्री अनुराग ठाकुर हैं। अगर बात करें हम केंद्रीय शिक्षा मंत्री की तो धर्मेंद्र प्रधान हैं। केंद्रीय रक्षा मंत्री की बात करें तो राजनाथ सिंह हैं और गृह मंत्री की बात करें तो अमित शाह हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, इस साल कुल कितने कोचों को सामान्य श्रेणी में द्रोणाचार्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ऑप्शन है दो, पच्चीस, तीस और चार। तो सही आंसर क्या है? चार है। ये चार कोच कौन कौन से हैं? तो मोहम्मद अली कमर है, बॉक्सिंग से संबंधित हैं। सुजीत मान, सुजीत मान कुश्ती, जीवन ज्योत सिंह तेजा तीरंदाजी से संबंधित हैं। उमा सिद्धार्थ सी रूर पैराशूट से संबंधित हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, हाल ही में कुल कितने कोचों को लाइफ टाइम कैटेगरी में द्रोणाचार्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो सही आंसर है तीन। ये तीन कोच कौन-कौन हैं द्रोणाचार्य पुरस्कार 2022 लाइफ टाइम कैटेगरी में? तो ये कोच हैं बिमल प्रफुल्ल घोष फुटबॉल से संबंधित हैं, दिनेश जवाहर लाड क्रिकेट से संबंधित हैं, राज सिंह कुश्ती से संबंधित हैं। अगला प्रश्न है, खेल प्रोत्साहन पुरस्कार 2022 किसको किसको मिला है? तो यहाँ पर देख लेते हैं, तीन क्षेत्रों में दिया गया है। खेल को बढ़ावा देने के लिए Kalinga institute of industrial technology को और विकास के लिए लद्दाख की एंड स्नोबोर्ड एसोसिएशन को और युवा खिलाड़ियों के पहचान और प्रोत्साहन के लिए ट्रांसटाडिया एंटरप्राइज को। अगला प्रश्न है, खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला सबसे बड़ा खेल पुरस्कार कौन सा है? तो इसका सही आंसर है Major Dhyan Chand खेल पुरस्कार। कुल कितने खिलाड़ियों को 2022 में अर्जुन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर है 25 खिलाड़ियों को अर्जुन पुरस्कार सम्मानित किया गया है। अब हम यहाँ पर राष्ट्रीय खेल पुरस्कार 2022 से संबंधित अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को जान लेते हैं, जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम परिवर्तित करके वर्ष 2021 में Major Dhyan Chand खेल रत्न पुरस्कार कर दिया गया था। Major Dhyan Chand खेल रत्न पुरस्कार की शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बयानवे में हुई थी। अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत वर्ष 1961 में की गई थी। राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, जिसको अब हम Major Dhyan Chand खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जानते हैं, पहली बार शतरंज के खिलाड़ी विश्वनाथन आनंद को दिया गया था। Major Dhyan Chand खेल रत्न पुरस्कार विजेता को 25 लाख रुपए दिए जाते हैं।
Major Dhyan Chand के जन्म दिवस को ही खेल दिवस के रूप में हम मनाते हैं। प्रतिवर्ष उनके जन्म दिवस यानी कि 29 अगस्त को हम लोग खेल दिवस के रूप में मनाते हैं। Major Dhyan Chand की आत्मकथा का नाम क्या है? तो गोल इनकी आत्मकथा का नाम है। ठीक है, तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो पसंद आई होगी। आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें और अगर चैनल पे पहली बार हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।